भाई skinny फैट हूँ, एज 19, वेट 56, हल्का फुल्का पेट निकला हुआ है, ज़्यादा भी नहीं है। भाई कैलोरीज सरप्लस करूँ या कैलोरीज डेफिसिट करूँ, मुझे वेट गेन करना है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आया है। सेकंड क्वेश्चन, हेलो भाई प्लीज़ मेरे कमेंट को रिप्लाई ज़रूर करना। मेरी कुदरती एक ही किडनी है, बट एक जो है वो बिल्कुल ठीक है, सो क्या मैं Creatine ले सकता हूँ? ये Creatine वाली वीडियो पे ये कमेंट आया था। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका भी हम आंसर करेंगे। और एक peanut butter की वीडियो पे क्वेश्चन आया था कि ऑफलाइन कहाँ मिलेगा, मतलब जो peanut butter है वो ऑफलाइन मिलेगा या जनरल स्टोर पे मिलेगा या मेडिकल स्टोर पे मिलेगा। तो इसका भी हम आंसर करने वाले हैं कि peanut butter आपको कहाँ से लेना चाहिए। और एक कमेंट ये आया था कि peanut butter कौन सा लें भाई, इतने सारे हैं समझ नहीं आता है, क्योंकि जो इंसान peanut butter खाना चाहता है या लेना चाहता है, मैंने भी काफ़ी बार रिकमेंड किया है कि peanut butter आप परचेज़ करें, खाएं, उसमें आपको गुड कैलोरीज मिलेंगी, हेल्दी फैट मिलेगा, काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट्स करने वाला है। जो इंसान बॉडी बनाना चाहता है, अपनी शरीर के अंदर ताकत लाना चाहता है, तो peanut butter खाएँ, मैंने ये बताया था। आप ये कहना है कि कौन सा peanut butter परचेज़ करें, तो इसका भी आंसर देने वाले हैं। सबसे पहले इसी क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं कि कौन सा peanut butter परचेज़ करें। वैसे तो बहुत सारी ब्रांड है आज के टाइम में मार्केट के अंदर कि कौन सा peanut butter खाएं। अगर मैं बात करूं तीन बेस्ट ब्रांड की, तो आप MuscleBlaze ले सकते हैं, आप My Fitness का peanut butter ले सकते हैं, आप पिंटोला का peanut butter ले सकते हैं। ये तीनों ही ब्रांड है, कोई ऐसे स्पॉन्सर्ड वगैरह नहीं है, मैं पर्सनल यूज़ किए हैं तो वही मैं आपको बता रहा हूँ, और काफ़ी अच्छे होते हैं, टेस्ट भी काफ़ी अच्छा होता है। तो इन तीनों में से कोई सा भी ब्रांड आप ले सकते हैं। और समझ नहीं आ रहा है कि मेडिकल स्टोर से लें या जनरल स्टोर से, कहाँ से। अगर आपके घर के आसपास My Fitness का या फिर एम बी का या फिर पिंटोला का peanut butter मिल रहा है तो वो ले सकते हैं। आज के टाइम में मार्केट के घर के पास में जो मिलते हैं उसके अंदर शुगर बहुत ज़्यादा होती है और गंदा वाला ऑयल बहुत ज़्यादा डाला जाता है, तो वो वाले peanut butter आपको नहीं लेना है। आप ऑनलाइन वगैरह ले सकते हैं, फ्लिपकार्ट से, अमेजोन से, कहीं से भी ले सकते हैं। और हमारा डिस्क्रिप्शन भी चेक कर सकते हैं, वहाँ पर भी हमने आपकी आसानी के लिए वहाँ लिंक प्रोवाइड कर दिए हैं। Creatine वाली वीडियो पर ये क्वेश्चन आया था कि मेरी एक ही किडनी है और नेचुरल है ये, और किडनी बिल्कुल ठीक है, क्या मुझे Creatine लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि किडनी इससे डैमेज हो जाती है, किडनी पर बहुत ज़्यादा फर्क पड़ता है, कि एक ही किडनी है वो क्या करे। अगर वैसे मैं रिकमेंड करूँ तो Creatine उस इंसान को यूज़ नहीं करना चाहिए। अगर फिर भी वो इंसान यूज़ करना चाहता है, अपनी मसल ग्रोथ करना चाहता है, अपनी स्ट्रेंथ बढ़ाना चाहता है, अपनी मसल रिकवरी अच्छी करना चाहता है, तो उसके मन में ये चल रहा है कि मैं किडनी यूज़ करूं जैसे इन भाई ने लिखा है, तो मैं कहूँगा कि आप एक बार डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें, क्योंकि आपका केस थोड़ा डिफरेंट है। अगर आप एक बार डॉक्टर से सलाह ले लोगे कि आपको Creatine यूज़ करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, तो वो आपको ज़्यादा बेहतर तरीके से बता पाएंगे। और सबसे पहला सवाल जो मैंने आपको बताया था, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है, भाई हैं वो skinny फैट है, उनका थोड़ा बहुत पेट निकला हुआ है और मुझे गेन करना है, मैं कैलोरी सरप्लस करूं या डेफिसिट करूं, इसको हम बोलते हैं skinny फैट। तो उस इंसान को अपनी बॉडी रिकम्पोजिशन करने की जरूरत है, वो इंसान मेंटेनेंस कैलोरीज पर खाए। इस तरीके से मेंटेनेंस कैलोरीज कैलकुलेट करनी है, गूगल पर जाना है, गूगल पर जाने के बाद अपनी हाइट, वेट, Lifestyle, कितने दिन वर्कआउट करते हैं, अपनी सारी चीज़ें एंटर करने के बाद आपकी मेंटेनेंस कैलोरीज निकल के जाएंगी, उतनी ही कैलोरीज आपको खाना है। और आपको कोशिश करना है कि हफ्ते में 5 से 6 दिन तक वर्कआउट करना है और हाई प्रोटीन डाइट लेनी है। अगर आप हाई प्रोटीन डाइट लोगे, 5 से 6 दिन तक वर्कआउट करोगे और प्रोग्रेसिव ओवरलोड करोगे, आप जो भी एक्सरसाइज कर रहे हैं रेपिटेशन बढ़ाओगे, आप सेट्स इंक्रीज करोगे, आप और भी अच्छी तरीके से उसकी फॉर्म इंप्रूव करोगे, तो आपकी मसल पर ज़्यादा अच्छे से लोड आएगा। और कोशिश करें कि कंपाउंड एक्सरसाइज पर ज़्यादा फोकस करें। जो भी इंसान अपना पेट अंदर करना चाहता है, मस्कुलर बॉडी को बनाना चाहता है, तो कंपाउंड एक्सरसाइज जैसे आप डेडलिफ्ट करें, बेंच प्रेस करें, पुशअप्स करें, पुलअप्स करें, इन सारी एक्सरसाइज पर आपको ज़्यादा ध्यान देना है। ये एक्सरसाइज करोगे तो आपको ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा, ज़्यादा फायदा होगा और आपका पेट अंदर होने लग जाएगा, मस्कुलर बॉडी बनने लग जाएगी। बहुत सारे लोगों की ये दिक्कत है, तो मैंने आपको बता दिया कि आपको हाई प्रोटीन डाइट लेनी है नंबर 1। नंबर 2, आपको मेंटेनेंस कैलोरीज पर खाना है, प्रोग्रेसिव ओवरलोड आपको रखना है और आपको कंपाउंड एक्सरसाइज पर ज़्यादा फोकस करना है और आपको लगातार 3, 4, 5 महीने तक ये सारी चीज़ें फॉलो करनी है, जिससे आपकी बॉडी चेंज होने लग जाएगी, आपका बॉडी का रिकम्पोजिशन होने लग जाएगा। अगर हम बात करें बॉडी रिकम्पोजिशन की, जो इंसान बिगिनर होता है उस इंसान पे ये ज़्यादा अच्छी तरीके से काम करेगा, या फिर जिस इंसान ने अपने वर्कआउट को, अपनी एक्सरसाइज को छोड़ दिया था काफ़ी लंबे टाइम से, उस इंसान के लिए ये चीज़ें ज़्यादा अच्छे से काम करेंगी। या फिर किसी को इंजरी हो गई थी या ऐसी कोई दिक्कत हो गई थी, उसका मसल लॉस हो गया था और उसने फिर से वर्कआउट स्टार्ट किया है, तो उस इंसान के साथ भी ये सारी चीज़ें काम करेंगी। पर ऐसा नहीं है कि ये सारी चीज़ें फॉलो करोगे तो आपका फैट परसेंटेज बढ़ जाएगा। अगर आप चाहते हैं बॉडी रिकम्पोजिशन नेचुरल तरीके से करना, तो अपना प्रोटीन हाई रखें और कार्डियो भी थोड़ी बहुत करते रहें और अच्छा वर्कआउट करेंगे, डबल बॉडी पार्ट वर्कआउट करेंगे, ट्रेनर की गाइडेंस में वर्कआउट करेंगे, तो आपके रिजल्ट मिलने लग जाएंगे। उम्मीद करता हूँ ये 3 ऐसे क्वेश्चंस थे जो काफ़ी लोगों के मन में चलते रहते हैं। मेरे पास काफ़ी दिनों से सेम सवाल आ रहे थे, तो मैंने सोचा कि आप लोगों को पूरी वीडियो में ये 3-4 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको बता दिए जाएँ और आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प होने वाली है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी, इन्फॉर्मेटिव लगी हो, तो फटाफट से वीडियो को लाइक करें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दिए, वीडियो को ज़रूर शेयर कर दीजिए दो दोस्तों के साथ में। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।